Hello my dear students and welcome back to the channel. आज के क्लास में हम कंटिन्यू करेंगे अपना सब्जेक्ट CORPORATE LAW, जो कि सेमेस्टर नंबर टू में है उड़ीसा में। अगर तुम कोई और यूनिवर्सिटी से हो तो तुम्हारे सेमेस्टर्स में भी ज़रूर CORPORATE LAW या कंपनी लॉ होगा, तो अपने सिलेबस के हिसाब से तुम पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हो। सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है ऑल ओवर द कंट्री, हर एक कॉलेजेस के अंदर। हम पिछले क्लासेस के अंदर पढ़ रहे थे PROSPECTUS क्या होता है या what are the contents of a PROSPECTUS। आज के क्लास में हम उसी PROSPECTUS के टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे और देखेंगे what are the different TYPES of PROSPECTUS and what is called as misstatement in a PROSPECTUS। तो पहले देखेंगे TYPES ऑफ PROSPECTUS, उसके बाद देखेंगे अगर PROSPECTUS में कुछ गलत लिखते हो, कुछ झूठ लिखते हो, कुछ छुपाते हो तो उसका क्या कॉन्सिक्वेंसेस होगा। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम स्टार्ट कर रहे हैं कौन सा टॉपिक, TYPES ऑफ PROSPECTUS। ठीक है, देखना सबसे पहला जो टाइप ऑफ PROSPECTUS हम पढ़ रहे हैं उसको बोलते हैं डीम्ड PROSPECTUS और PROSPECTUS बाय इम्प्लीकेशन। डीम्ड का मतलब होता है समथिंग जो PROSPECTUS नहीं है बट माना जाएगा, एज्यूम किया जाएगा कि वो PROSPECTUS ही है, उसको बोलते हैं डीम्ड PROSPECTUS। मतलब that is not a PROSPECTUS but it will be assumed as a PROSPECTUS, that is called as deemed PROSPECTUS। ठीक है, देखना डीम्ड PROSPECTUS कहाँ काम पे आता है। Many company do not directly offer their shares and debentures to the public. बहुत सारी कंपनी अपना शेयर्स डायरेक्टली पब्लिक को ऑफर ना करके क्या करते हैं, but sell their shares and debentures to a third party. एक थर्ड पार्टी को बेचते हैं जिसको यहाँ क्या बोला गया है, issue house, with the understanding that the party और the house would present the same to the public. तो कंपनी अपना शेयर्स पब्लिक को डायरेक्टली ना सेल करके, कंपनी क्या करता है, कोई थर्ड पार्टी को सेल करता है और वो थर्ड पार्टी फिर आगे जाके पब्लिक को शेयर्स सेल करता है। ठीक है, तो कंपनी ये रहा, कंपनी सेल कर रहा है किसको, थर्ड पार्टी को, और थर्ड पार्टी किसको सेल कर रहा है, पब्लिक को। ठीक है, तो कंपनी पब्लिक को शेयर इश्यू ना करके कंपनी किसी थर्ड पार्टी को, किसी पर्सन को शेयर इश्यू करता है और वो फिर आगे पब्लिक को शेयर्स इश्यू करेगा। ठीक है, In such a situation the document by which the party or the issue house offers the company shares or debentures to the public is called as deemed prospectus. ठीक से समझना, ऐसे सिचुएशन के अंदर वो जो थर्ड पार्टी होगा या इशू हाउस होगा, वो जिस डॉक्यूमेंट के थ्रू पब्लिक को शेयर्स इशू करेगा उसको डीम्ड PROSPECTUS बोला गया है। कंपनी किसको बेच दिया शेयर्स? कंपनी शेयर बेच दिया थर्ड पार्टी को। अब थर्ड पार्टी पब्लिक को कन्विंस करने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स इशू करेगा जिसपे लिखा हुआ होगा कंपनी के बारे में और बाकी सारे डिटेल्स। ये जो डॉक्यूमेंट है ये PROSPECTUS तो नहीं है, this is not a PROSPECTUS। Company तो इशू कर नहीं रहा, कौन इशू कर रहा है? थर्ड पार्टी इशू कर रहा है पब्लिक को। बट ये PROSPECTUS ना होते हुए भी क्योंकि पब्लिक इस डॉक्यूमेंट के बेसिस पे शेयर्स खरीद रहा है, इसीलिए इसको लॉ क्या बना दिया है? डीम्ड PROSPECTUS। ठीक है, डीम्ड PROSPECTUS क्या होता है? थर्ड पार्टी जिस डॉक्यूमेंट के थ्रू पब्लिक को शेयर सेल करेगा उस डॉक्यूमेंट को बोला जाता है डीम्ड PROSPECTUS। डीम्ड PROSPECTUS बनाना जरूरी था, वरना क्या होता, ये थर्ड पार्टी हो सकता है कुछ झूठ बोल दे पब्लिक को, गलत इंफॉर्मेशन देकर पब्लिक को कन्विंस कर ले शेयर्स खरीदने के लिए। तो ताकि थर्ड पार्टी ऐसा ना कर सके, इसीलिए उस डॉक्यूमेंट को भी डीम्ड PROSPECTUS बोला गया है। डीम्ड PROSPECTUS बोलने से क्या होता है, उसके ऊपर <clears throat> सारे के सारे PROSPECTUS के रूल्स लागू हो जाते हैं उस डॉक्यूमेंट के ऊपर। जब ये डॉक्यूमेंट डीम्ड PROSPECTUS बना, इसका मतलब इस डॉक्यूमेंट के ऊपर अब सारा PROSPECTUS का रूल्स एप्लीकेबल होगा और कोई भी MISSTATEMENT नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो ये किसको बचाने के लिए रूल बनाया गया है? पब्लिक को बचाने के लिए, ताकि वो थर्ड पार्टी जो है पब्लिक के साथ धोखा ना कर सके। ठीक है, the company in such a case saves the underwriting expense in selling its shares and debentures beside availing the service of issue house. Company क्या करता था, एक एक करके पब्लिक को शेयर बेचता था, उसका अंडरराइटिंग करवाता था, बहुत प्रॉब्लम होता था, बहुत टाइम टेकिंग था, बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाता था। अभी कंपनी क्या कर रहा है, थर्ड पार्टी को बेच रहा है, थर्ड पार्टी पब्लिक को आगे सेल कर रहा है, तो कंपनी का टेंशन जो है थोड़ा सा कम हो गया है इससे। ठीक है, Next, the company does not need to issue any prospectus in such a case, nor does it have to work of allotment of shares. तो कंपनी को कोई PROSPECTUS इशू करने का जरूरत नहीं पड़ता है, क्योंकि कंपनी पब्लिक को तो शेयर दे नहीं रहा, कंपनी तो थर्ड पार्टी को शेयर दे रहा है, थर्ड पार्टी आगे पब्लिक को बेच रहा है। तो ये थर्ड पार्टी डॉक्यूमेंट इशू करने लग गया, पब्लिक को डिटेल बताने लग गया कंपनी के बारे में। तो ये जो डॉक्यूमेंट थर्ड पार्टी इशू कर रहा है पब्लिक को, इसको बोला गया है deemed prospectus. The allotment made by the company to issue house can later be transferred piecemeal, मतलब धीरे धीरे करके, to individual buyers of shares and debentures. तो ये जो थर्ड पार्टी बल्क में शेयर्स खरीदता है, ये थोड़ा थोड़ा करके आगे पब्लिक को शेयर्स बेचना शुरू करता है। ठीक है। The issue house is the one which makes the offer to the public and it does so by a statement offering the shares and debentures. तो ये जो इशू हाउस है, ये इशू हाउस डॉक्यूमेंट इशू करता है पब्लिक को कि आओ शेयर्स खरीदो। इस डॉक्यूमेंट को बोला जा रहा है यहाँ पर डीम्ड PROSPECTUS। ठीक है। The statement of issue house making a propose to the public to invest in the company's shares and debenture is the deemed prospectus of the company. तो उसको कंपनी का ही डीम्ड PROSPECTUS माना जाएगा और उस पर PROSPECTUS का सारा रूल्स एप्लीकेबल होगा। क्लियर है? तो कंपनी जो डॉक्यूमेंट इशू करता है पब्लिक को, वो तो PROSPECTUS है, लेकिन ये जो इशू हाउस जो डॉक्यूमेंट इशू कर रहा है पब्लिक को, वो PROSPECTUS नहीं है, बट PROSPECTUS मान लिया जाएगा। That is it is a deemed prospectus. ठीक है, ये गया पहला, what is deemed prospectus. Second होता है what is self prospectus. Self prospectus क्या होता है? जब कंपनी को सोच लो एक साल के अंदर तीन बार शेयर्स इशू करना है, लेट से एक साल के अंदर तीन बार शेयर्स इशू करना है, तो अब क्या होता है, हर बार यहाँ पे भी PROSPECTUS इशू करना पड़ेगा, यहाँ पर भी PROSPECTUS लगेगा और यहाँ पर भी PROSPECTUS लगेगा। तो कंपनी क्या कर सकता है, कंपनी इशू करेगा सेल्फ PROSPECTUS। अब सेल्फ PROSPECTUS होने से क्या होगा, ये तीनों सिचुएशन में अलग-अलग PROSPECTUS इशू करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि सेल्फ PROSPECTUS का वैलिडिटी पूरा वन ईयर होगा। मतलब एक बार हम सेल्फ PROSPECTUS अगर इशू किए तो उसके बाद फिर एक साल के अंदर जितनी बार भी हम शेयर इशू करें उसमें हर बार PROSPECTUS का जरूरत नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो सेल्फ PROSPECTUS कहाँ यूज होता है, जहां बार बार हमको शेयर डिबेंचर्स इशू करना है सेम टाइप का, तो हम एक बार शेयर, एक बार PROSPECTUS लाएंगे सेल्फ PROSPECTUS, और वो सेल्फ PROSPECTUS का वैलिडिटी जो होगा वन ईयर होगा। मतलब नेक्स्ट वन ईयर के अंदर हम जितनी भी बार शेयर्स एंड डिबेंचर्स इशू करेंगे हर बार PROSPECTUS इशू नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, देखना Section 31 of the Companies Act deals with self prospectus, which the company is supposed to file with the registrar at the stage of its first offer. पहली बार जब शेयर इशू कर रहे तब हम फाइल करेंगे। Which shall indicate a period not exceeding 1 year, इसका मैक्सिमम 1 ईयर तक का वैलिडिटी हो सकता है as the period of validity of such prospectus, which shall commence from the date of opening of the first offer of security issued under the prospectus, and in respect of second and subsequent offer of such securities issued during the period of validity of that prospectus, no further prospectus is required. तो बोल रहा है पहला PROSPECTUS अगर सेल्फ PROSPECTUS हुआ तो इस दिन के बाद नेक्स्ट वन ईयर तक जितने भी शेयर्स इशू किए जाएँगे, दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार, जितनी भी बार शेयर्स इशू किया जाएगा, इन सब में अलग से PROSPECTUS का जरूरत नहीं पड़ेगा। क्लियर है ये? Section 31 makes it clear that self prospectus for the purpose of this section means a prospectus in respect of which the securities or class of secure included therein are issued for subscription in one or more issue over a certain period without the issue of a further prospectus. ठीक है, तो क्या बोल रहा है, एक बार में हम PROSPECTUS फाइल करेंगे और बार बार फिर हर बार PROSPECTUS फाइल करने का जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि सेल्फ PROSPECTUS का वैलिडिटी होता है जिसका मैक्सिमम कितना वैलिडिटी हो सकता है, maximum validity can be 1 year. Clear है ये? This is all about self prospectus. तो सेल्फ PROSPECTUS हेल्प करता है कंपनी को बार बार PROSPECTUS फाइल करने के प्रोसेस से बचने में, क्योंकि अगर एक साल के अंदर दो चार बार इशू करना है शेयर्स तो एक ही PROSPECTUS से हमारा काम हो जाएगा, बार बार फाइल करना नहीं पड़ेगा। क्लियर है? Next third type of PROSPECTUS है red herring prospectus. What is red herring prospectus? Red herring prospectus issue किया जाता है मेन PROSPECTUS आने से पहले। जैसे आज एक सपोज एक मेन PROSPECTUS आने वाला है, let's say on eighteenth of January, ठीक है, एक मेन PROSPECTUS आने वाला है कब? 18 जनवरी को।
अब कंपनी क्या करता है, उसके कुछ दिन पहले एक और PROSPECTUS इशू करता है जो कि होता है red herring PROSPECTUS। Red herring PROSPECTUS में कंपनी प्राइस नहीं बताता, कंप्लीट डिटेल्स नहीं बताता, थोड़ा सा बस बताता है कुछ बेसिक चीजें और बोलता है कि PROSPECTUS का वेट करो, ठीक है। जैसे PROSPECTUS अगर मूवी है तो रेड हियरिंग PROSPECTUS क्या है, ट्रेलर है। बात समझ में आ रहा है? मूवी आएगा 18 जनवरी को, पूरा डिटेल में देखना है तो आ जाओ 18 जनवरी को मूवी हॉल पे, लेकिन थोड़ा जानना है कंपनी के बारे में, थोड़ा जानना है कैसा PROSPECTUS आने वाला है, तो थोड़ा बेसिक डिटेल हम दे देंगे पहले ही, उसको बोलते हैं रेड हियरिंग PROSPECTUS। अब ट्रेलर इशू करने का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? मूवी के बारे में हाइप क्रिएट करना कि मूवी आने वाला है, मूवी के बारे में कुछ चीजें बताना और लोगों को एक्साइट करना कि मूवी देखने वो पहुँचे 18 जनवरी को। सिमिलरली रेड हियरिंग PROSPECTUS का भी यही ऑब्जेक्टिव है कि कंपनी के बारे में कुछ चीजें बताना, PROSPECTUS आ रहा है बताना, लोगों को थोड़ा जानकारी देकर एक्साइट करना, सो that जब मेन PROSPECTUS आएगा तो लोग जो है उसको पढ़ेंगे और कंपनी के शेयर्स को सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। देखना, Section 32 of the Companies Act contains provisions related to red herring prospectus. Section number है 32. The expression red herring prospectus means a prospectus which does not include complete particulars. सारा डिटेल्स नहीं रहता उसके अंदर, क्योंकि ट्रेलर में सब कुछ दिखा दोगे तो मूवी में फिर क्या आएगा, राइट? तो ट्रेलर में थोड़े बहुत बातें ही बताई जाएगी। A company proposing to make an offer for security may issue a red herring prospectus prior to the issue of prospectus, है ना? ट्रेलर कब लॉन्च होता है? मूवी आने से पहले, राइट? तो रेड हियरिंग PROSPECTUS पहले इशू किया जाएगा PROSPECTUS से, ठीक है। Red herring prospectus shall be filed by the company with the registrar at least 3 days, minimum 3 दिन पहले होगा, at least 3 days prior to the opening of the subscription list or the offer. तो मिनिमम 3 दिन पहले फाइल होगा रेड हियरिंग PROSPECTUS, ठीक है। It shall carry the same obligation as are applicable to a prospectus. लेकिन ये याद रखना कि जो रूल्स PROSPECTUS पे एप्लीकेबल है वो रूल रेड हियरिंग पे भी एप्लीकेबल है, मतलब तुम कोई गलत इंफॉर्मेशन नहीं दे सकते रेड हियरिंग PROSPECTUS के अंदर, ठीक है। Next, जो चौथा टाइप ऑफ PROSPECTUS है that is prospectus of a foreign company. ठीक है, foreign company means a company doing business in India, having a place of business in India but incorporated outside India, that is called as foreign company. ठीक है, by foreign company it means such company that are incorporated outside India. According to Companies Act, no person shall issue, circulate or distribute in India any prospectus unless the prospectus is dated and signed and contain particulars with respect to the following matters. तो वो रहा एक PROSPECTUS के अंदर ये सब कुछ लिखना जरूरी है। क्या क्या चीज लिखना जरूरी है, आओ देखें। सबसे पहला, document instrument related to formation of the company. Company के फॉर्मेशन के बारे में बताना पड़ेगा, कब, कहाँ, कैसे फॉर्म हुआ है। Rules by which incorporation of company was effected, कैसे इनकॉर्पोरेट हुआ, कौन कौन सा रूल्स रेगुलेशंस कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल है। The name of the place in India where above documents of the foreign company can be inspected and copied thereon in the English language. तो कंपनी का बेसिकली रजिस्टर्ड ऑफिस बताना पड़ेगा इंडिया में, और कहाँ पे वो डॉक्यूमेंट्स उन लोग रखे हैं, जो कि अगर कोई भी पर्सन चाहे वेरीफाई करना तो वो जाके वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स चेक कर सकता है। कंपनी कहाँ इनकॉर्पोरेट हुआ, कब इनकॉर्पोरेट हुआ, कौन से कंट्री में इनकॉर्पोरेटेड है। In the case of company establish business in India, अगर बिजनेस इंडिया में है, the principal offices of company in India and full address thereof. ठीक है, तो अगर एक फॉरेन कंपनी इंडिया में PROSPECTUS इशू करके इंडियन पब्लिक से पैसा लेना चाहता है तो उसको और भी एडिशनल रूल्स फॉलो करना पड़ेगा। जनरल रूल जो PROSPECTUS के लिए है वो तो इनके भी ऊपर भी एप्लीकेबल होगा ही। इसके साथ साथ इनको कुछ और एक्स्ट्रा डिटेल देने का जरूरत है related to formation, related to country, कौन सा प्लेस ऑफ बिजनेस है, कहाँ पर डॉक्यूमेंट्स रखा हुआ है, ये सबको लेकर, क्योंकि फॉरेन कंपनी है तो और एक्स्ट्रा डिटेल्स वहाँ पे लेना जरूरी होगा। क्लियर है? तो ये सारे हो गए TYPES ऑफ PROSPECTUS, जहाँ पे डीम PROSPECTUS है, self prospectus, red herring prospectus and prospectus of a foreign company. ठीक है, नेक्स्ट आता है misstatement in अ PROSPECTUS. अगर एक PROSPECTUS में गलत बातें लिखी हुई है, misstatement है, कोई झूठ लिखा हुआ है या कोई इंपॉर्टेंट मैटर्स जो लिखना चाहिए था लेकिन छुपाया हुआ है, तो फिर उसका क्या कॉन्सिक्वेंसेस होगा। ठीक है, पहले हम पढ़ेंगे व्हाट इज misstatement, फिर हम पढ़ेंगे what are the consequences of misstatement. ठीक है, The interpretation of provision related to misstatement in prospectus can be, सबसे first one, point number one, a prospectus, a statement including in the prospectus shall be deemed to be untrue, अगर गलत मान लिया जाएगा if the statement is misleading in the form and context in which it is included. तो अगर डॉक्यूमेंट मिसलीड कर रहा है, गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है, गुमराह कर रहा है पब्लिक को, है ना, तो उसको गलत स्टेटमेंट माना जाएगा, मिस स्टेटमेंट माना जाएगा। सेकंड, वेयर द ओमिशन, कुछ इंपॉर्टेंट बातें छुपाई हुई है, ये क्या है, कुछ गलत चीज लिखा हुआ है और यहाँ क्या है, इंपॉर्टेंट बातें छुपाया हुआ है, गलत नहीं लिखा हुआ लेकिन इंपॉर्टेंट चीजें ओमिशन है। Where the omission from a prospectus of any matter is calculated to mislead, it shall deem to be prospectus in which an untrue statement is included. तो अगर ओमिशन है कुछ इंपॉर्टेंट मैटर्स को लेकर तो भी एक स्टेटमेंट को अनट्रू माना जाएगा। It is worth noting that a prospectus deemed to be contain a misstatement when any statement is misrepresented, अगर कुछ गलत लिखा हुआ है तो in respect of material facts, material मतलब something which is very important, ठीक है। तो अगर कोई इंपॉर्टेंट मैटर्स को लेकर गलत इंफॉर्मेशन लिखा हुआ है या फिर कोई इंपॉर्टेंट मैटर्स छुपाया हुआ है तो हम स्टेटमेंट को मिस स्टेटमेंट बोलेंगे। क्लियर है? दो चीज चेक करना, पहला गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड हुआ है, सेकंड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ओमिशन हुआ है, ठीक है। क्या कॉन्सिक्वेंसेस होगा? सबसे पहला अगेंस्ट द कंपनी, कंपनी के खिलाफ हमारा क्या अधिकार होगा, हमारा मतलब पब्लिक का क्या अधिकार होगा अगेंस्ट द कंपनी, ठीक है। तो सबसे पहला right of rescission of contract, rescission का मतलब होता है कैंसलेशन। तो पब्लिक के पास अधिकार है, वो चाहे तो कॉन्ट्रैक्ट क्या कर सकता है, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकता है, ठीक है। A shareholder who has invested in the shares of a company on the basis of misstatement in the prospectus has right to rescind. उसका अधिकार है, वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकता है and receive the money he has paid. क्या लेकिन जरूरी है कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करेगा ही? नहीं, उसकी मर्जी है, वो चाहे तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर सकता है। ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को क्या बोला जाता है? वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट। याद होगा वॉइडेबल तो बिजनेस लॉ में पढ़ते हैं। वॉइडेबल का मतलब है अगर हम चाहें तो उसको वैलिड भी रख सकते हैं, हम चाहें तो उसको वॉइड भी कर सकते हैं। तो पब्लिक के पास ऑप्शन है, वो चाहे तो MISSTATEMENT के बावजूद भी कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड रख सकता है, चलेगा, बोलेगा कोई बात नहीं, चलो ठीक है, और चाहे तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल भी कर सकता है। तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को बोला जाता है वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट, जो वैलिड भी हो सकता है या वॉइड भी हो सकता है। ठीक है। सेकेंड, डैमेज फॉर फ्रॉड। अगर कोई फ्रॉड किया गया है और उससे कोई भी नुकसान हुआ है तो हम कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल करेंगे ही, साथ ही साथ हम डैमेजेस भी क्लेम कर सकते हैं। ठीक है। If the holder of share can prove that the misstatement was intentional or a result of negligence, जानबूझकर किया गया है, on the part of the company issuing the prospectus, the shareholder not only get the right to rescind the contract, he also get the right to claim the damages from the company. ठीक है, तो अगर हम ये बात प्रूव कर दें कि इंटेंशनली गलती किया गया है, जानबूझकर गलत स्टेटमेंट दिया गया है, तो कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल करेंगे ही, साथ ही साथ जो भी नुकसान हुआ, जो भी डैमेजेस हुआ है, वो हम लोग क्लेम करेंगे। ठीक है। It is however necessary for the shareholder to revoke the contract before he can claim damages. ये तो ऑब्वियस है, हम कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करेंगे उसके बाद ही हम डैमेजेस क्लेम कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट ये हो गया अगेंस्ट द कंपनी। अब हो गया नेक्स्ट है पब्लिक का अधिकार against the directors, promoters, share holder, जो भी जिम्मेदार था उन सब के खिलाफ क्या अधिकार होगा। ठीक है, the shareholders has not only right to sue the company, he can also initiate proceedings against any person or persons who are guilty of making the misstatement. तो कंपनी तो फंसेगा ही, साथ साथ में जो पर्सन MISSTATEMENT किया होगा उसके खिलाफ भी हम एक्शंस ले सकते हैं। कौन कौन हो सकता है वो? कंपनी के डायरेक्टर हो सकते हैं, तो या वो डायरेक्टर जो रिटर्न कंसर्न दिए थे कि PROSPECTUS में उनका नाम होगा, कंपनी के प्रमोटर्स हो सकते हैं, या कोई और पर्सन जिसका नाम लिखा हुआ है PROSPECTUS के अंदर। ये हर पर्सन लायबल हो सकता है। ठीक है, अब कितना रुपीस का लाइबिलिटी आएगा उसका अमाउंट यहाँ पे है, अगर याद रहेगा तो अच्छी बात है, याद नहीं रहेगा तो एग्जाम में गलत अमाउंट लिख के नहीं आना। ठीक है, देखना, any omission from a prospectus of those matters which are required to be stated as per section 26 shall render a director or any other person responsible. Director और बाकी लोगों का गलती होगा गलत स्टेटमेंट देने के वजह से, और उनको फाइन हो सकता है मिनिमम पचास हजार और मैक्सिमम तीन लाख। तो मिनिमम पचास हजार का फाइन और मैक्सिमम तीन लाख तक का फाइन हो सकता है। किसको? ये जो पर्सन्स इन्वॉल्व होंगे इसमें। क्लियर है ये? तो this is all about what are the TYPES of prospectus, what is misstatement and what are the consequences of misstatement. इसी के साथ हमारा यूनिट नंबर वन यहाँ पे कंप्लीट होता है। हम सारे के सारे टॉपिक्स का वीडियो अपलोड कर चुके हैं चैनल के अंदर। अगर तुम नहीं देखे हो प्लेलिस्ट में जाके बाकी वीडियोस भी देख लेना। नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टार्ट करेंगे अपना नेक्स्ट यूनिट जो कि होगा यूनिट नंबर टू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and bye bye.